नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि हिमाचल प्रदेश के CM जयराम ठाकुर ने की बड़ी घोषणा। तो क्या घोषणा जो है CM जयराम ने की है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर बोले, जो गरीब हैं हम उसके करीब हैं। तो हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा है कि एक चीज़ को हमेशा मूल मंत्र के रूप में स्वीकार जो है किया गया है कि सबसे पहले गरीब को मदद पहुंचनी चाहिए, जो गरीब है हम उसके करीब हैं। CM जयराम ठाकुर ने जो है रविवार को जो है राज्य अतिथि गृह पीटरहॉफ शिमला में जो है बजट पर प्रदेशवासियों से संवाद करते हुए कहा कि आपकी बजट उम्मीदों वाला है। अनुमान है कि प्रदेश की अर्थव्यवस्था में आठ दशमलव तीन फीसदी की बढ़ोतरी होगी। जब दायित्व मिला था तो प्रदेश पर जो है पचास हज़ार करोड़ रुपए का कर्ज था। पिछली सरकार ने तो सामान्य परिस्थितियों से भी ज़्यादा कर्ज लिया, सीमा को पार कर्ज की लिया। हमने सीमा को पार करके ऋण नहीं लिया। हालांकि यह सही है कि आने वाले वक्त में कर्ज हमें भी लेना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि चुनावी वर्ष में केवल वोट फोकस किया है। हमने उन्हीं योजनाओं को मजबूत किया जो पहले साल में शुरू की थी। साठ साल के बाद बुजुर्गों को सहयोग की ज़रूरत होती है, इसलिए सबके लिए यह योजना लाए। CM जयराम ठाकुर ने कहा कि हमारे तीन बजट कोविड से प्रभावित रहे, इसकी कल्पना भी नहीं की थी। इस बात की पीड़ा है कि बहुत से लोगों की दुखद मृत्यु हुई। हिमाचल की जनता ने हिम्मत दी और वे सफल हुए। पीएम नरेंद्र मोदी ने हिम्मत और हौसले के साथ इस देश का नेतृत्व किया, उसकी जितनी तारीफ करें वह कम है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि उन्हें पांचवा बजट पेश करने का सौभाग्य मिला है। पीएम नरेंद्र मोदी का बहुत सहयोग मिला। CM जयराम ठाकुर ने कहा कि सत्ताईस दिसंबर को जब सरकार बनी तो यह कल्पना भी नहीं की थी कि इतनी कठिन परिस्थितियां जो है होंगी। उन्होंने प्रदेश के अठासठ विधानसभा का दौरा किया। पहली कैबिनेट में ही निर्णय लिया कि जो गरीब है धक्का खाते हैं उनके लिए सामाजिक सुरक्षा पेंशन पर जो है फैसला लिया। सत्तर साल से ऊपर के सभी बुजुर्गों के लिए पेंशन का जो है प्रावधान किया। दूसरा निर्णय लिया कि जिस गाय को माँ कहते हैं आज वह चौराहे या सड़क पर है, ऐसे में गाय एक संरक्षित जगह पर होनी चाहिए। आज वह कह सकते हैं कि जहां हिमाचल प्रदेश में छः हज़ार गोवंश गोसदन में था, अब बीस हज़ार है। एक रुपये और जुड़कर गोवंश के लिए शेष रखा है।
जो निजी गौ सदन का संचालन कर रहे हैं, उसमें एक गाय के लिए 500 की जगह 700 रुपये जो है कर दिए हैं। हमने हर वर्ग के कल्याण के लिए कुछ ना कुछ जो है किया है। तो ये घोषणा जो है सीएम ने जो है आज की है। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।